हाई फ्रेंड्स मैं अकान शाह जीके विद अकान शाह में आपका स्वागत करती हूं आज हम MPPSC मेंस के लिए भूबुल के थ्री मार्कर प्रश्ण करने वाले हैं करीब 8 से 10 प्रश्ण हम इसको करेंगे कैसे हमको लिखना है अगर आपको 2019 के लिखना है तो आप इसमें 3 पॉइंट लिख दीजेगा लेकिन अगर आपको 2020 के लिखना है तो आप 2 पॉइंट लिख दीजेगा तो इस पिकार से आप 2019-2020 में इतना ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजेगा कि कुछ टॉपिक चेंज जरूर हुए है मतलब इंक्लूड जरूर हुए है लेकिन आपको कहीं न कहीं से मिलते जुलते हो भले वह एथिक्स का हो यह दूसरे सब्जेक्ट का हो हम इसका में 2020 का स्लेवर्स भी एक बार अच्छे से पढ़ है क्योंकि मेरे नोट्स है जो आपको मैं आप लोगों के लिए मैंने बनाया हुआ है जिसे आप पर्चेस कर सकते हैं इसकी प्राइस 90 रुपीज है जिसमें यह सभी कोशन है यह वही उन्हीं नोट्स में से मैं आपको पढ़ाती हूं सभी हैं रिटन है करेवा क्या है तो क कश्मीर में हैं कश्मीर की जील की तली में जमय हूशेप है जो परवत निर्मानाकारी हल्चलों के कारण उपर उट गए나 लगए नेच्ट हे ट्रांस हेमाले, तो ट्रांस हेमाले को कैसे बोलईंगी, तो तिबद के पठार से लेकर, ब्रहत हेमाले के उत्तर में विस्त्र छेत्र, जिसमें कारा कॉरम लदाक वा जासकर स्रेडिंग है, देखे हमको उतना ही लिखना है तूदा पॉइंट, ज्यादा वो नही प्रत्वी प्रति दिन पश्च्यम से पूरब के और घूमती है जिसके कारण दिन और रात होते हैं यही गती दैनिक गती या घूनन गती कहलाती है नेक्ट कोशन है सौर दिवस क्या है तो जब सूर्य को गतीहीन मानकर प्रत्वी द्वारा उसके परिक्रमन की गर्णा दिपसों के रूप में की जाती है तब सौर दिवस घ्यात होता है इसकी अब दी 24 गंटे की होती है नेक्स कोशन है उपसौर क्या है तो प्रत्वी जब सूर्य के बहुत पास होती है उसे उपसौर कहते हैं ऐसी इस्थिती तीन जन्वरी को होती है नेक्स कोशन है अपसौर से आप क्या समझते हैं तो प्रत्वी जब सूर्य से अधिक्तम दूरी पर होती है तो उसे अपसौर कहते हैं ऐसी स्थिती चार जुलाई को होती है नेक्स कोशन है सिजगी क्या है जब सूर्य, चंड्रमा और प्रित्वी एक ही सीध रेखा में होते हैं तो समलिच सक्ति के फलसरोप दीर्ग जोआर का अनुभव किया जाता है यह स्थिति सिजगी कहलाती है यह सूर्य है और यह प्रित्वी है और यह चंड्रमा है तीनों कहां पे हैं तीनों एक ही सीध में हैं तो एक ही सीध में जो होते हैं वो हम क्या कहलाता है वो स्थिति सिजगी कहलाती है नेक्स्ट कोशन है आंतरिक जल पर टिप्डी लिखो इस्थलिय भाग और आधार रेखा के बीच सागरिय जल को आंतरिक जल कहते हैं नेक्स्ट है प्राइदीपिय पठार पर टिप्डी लिखो तो गोंडवाना लेंड का भाग प्राचीनतम चट्टानों से बना होता है और तीन ओर से समुद्र से घेरा होता है यही प्राइदीपिय पठार कहलाता है नेक्स्ट कोशन है क्रेटर क्या है तो ज्वाला मुखी संकु के उपर मिलने वाले कीपा कार गरत नोमा आकरती है यदि इसमें जल भरा जाए तो ये क्रेटर जील बन जाती है उधारन महरास्ट की लोनार जील ये क्रेटर का उधारन इस प्रिकार से यहां पे भर जाता है तो येसे की महारास में लोनार जील है, जो कि जौला मुखी के कारण निर्मित हुई है नेक्स्ट कोशन है कॉलडेरा क्या है? तो जौला मुखी संकू के उपर मिलने वाली आकरती क्रेटर कहलाती है क्रेटर का विस्तरत रूप कालडेरा कहलाता है ये धसाव या विस्वोट से बनते हैं ये आप उसका एक्चित्र बना के समझा देंगे नेक्ट कोशन है सुपर मून क्या है तो चंदर्मा अंडाकार कक्ष में प्रत्वी की गति करता है जिससे प्रत्वी और चंदर्मा की दूरी बदलती रहती है या वह इस्तिती होती है जब चंदर्मा प्रत्वी के सबसे अधिक पास होता है नेक्ट कोशन है विलू मून को समझाओ एक कैलेंडर महा में जब दो पूर्णिमा होती है तो दूसरी पूर्णिमा का चांद विलू मून कहलाता है नेक्ट कोशन है चुद्र ग्रह को समझाईए तो चुद्र ग्रह मंगल वा ब्रहसपती ग्रह के मद्य छेत्र में सूरी के परिक्रमा करने वाले छोटे से लेकर सेकड़ो किलुमीटर आकार के पिंड होते हैं तो किसके बीच होते हैं ये मंगल और ब्रहसपती के बीच होते है मंगल और ब्रहाज पतिग्रह के मध्य छेत्र में सूरे की परिक्रमा करने वाले छोटे से लेकर सेंकडो किलुमीटर आकार के पिंट होते हैं नेक्ट कोशन है ब्रहंस घाटी को समझाइए क्या है ब्रहंस रेखाओं के बीच का चट्टानी इस्तंब नीचे की और धस जाता है तब भ्रहंस घाटी बन जाती है तो फ्रेंस यह थे हमारे आज के कोशन ऐसे ही और कोशन के लिए आप मेरे चैनल को पर बने रहिएगा यह म पर्चेस कर सकते हैं और इनकी पूरी जानकरी आप मुझे इस नंबर पर वाटसप करके ले सकते हैं यह आपको इसकी पूरी जानकरी मिल जाएगी कौन से नोट से कितने का है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजेगा और सेर कीजेगा और चैनल को मिल जाएगा ओके फैंस थेंक यू